हेलो एवरीवन, सो जो आज के ट्रिक मैं आपको बताने जा रही हूँ वो भी class 11th biology chapter number 3 plant kingdom के लिए ट्रिक है। अ, इसमें कितने types हैं plant kingdom में और उनके Examples हम कैसे याद रख सकते हैं उनके types के। सो, जो फर्स्ट ट्रिक है वो है, देखिए ये है Bryophytes के लिए, और जो हमें सेंटेंस याद रखना है इसके लिए Examples को याद रखने के लिए वो है मेरी फर्स्ट पोजीशन है सेकंड नहीं। यहाँ पे इस सेंटेंस के, अ, हर एक वर्ड के फर्स्ट लेटर से एग्जांपल निकल के आएगा। जैसे कि मेरी में एम अपने ले लेंगे, फर्स्ट में एफ, पी के पी से पोजीशन, सेकंड से एस। ओके, सो एम से हो जाएगा मर्चेंटिया, एफ से फ्यूनेरिया, पी से पोलाइट, अ, पॉलीट्राइकम, एस से स्फैग्नम। ओके, सो जो नेक्स्ट ट्रिक का Examples याद रखने के लिए वो है Pteridophytes के Examples को हम कैसे याद रख सकते हैं। उसके लिए सेंटेंस है प्लीज़ पढ़ो। यहाँ पे प्लीज़ के हर एक लेटर से एग्जाम्पल निकल के आएगा, लेकिन पढ़ो से सिर्फ पी और डी से एग्जाम्पल निकल के आएगा। सो देखते हैं, अ, यहाँ पे जैसे पी से हो जाएगा साइलोप्सिडा और साइलोटम, एल से लाइकोप्सिडा और लाइकोपोडियम, ई से इक्विस्टेम और स्फेनोस्पिडा, ए से एडेंटियम, एस से सेलेजिनीला सेल्विनिया और ई से यहाँ पे कुछ भी नहीं है। सो ये हो प्लीज़ कंप्लीट हो गया। ओके, और नेक्स्ट है पढ़ो। पढ़ो पी से आएगा टेरिस और टेरोप्सिडा और डी से ड्रायोप्टेरिस। ये कंप्लीट हो गया सेंटेंस प्लीज़ पढ़ो। ओके, और ये Examples. नाउ जो नेक्स्ट ट्रिक है वो है Gymnosperms के लिए और उसके Examples कैसे याद रख सकते हैं। और जो सेंटेंस हमें याद रखना है वो है चलो सबको पढ़ना चाहिए। यहाँ पे भी हम हर एक वर्ड के फर्स्ट लेटर से एग्जाम्पल निकल के आएगा। जैसे यहाँ से चलो से सी, सबको से एस, पी से पढ़ना चाहिए से सी। ओके, सो Examples जैसे होंगे जैसे, अ, सी से साइकस, एस से स्क्विया, पी से पाइनस, सी से citrus. Okay, and now next trick है Angiosperms के लिए, उसके Examples कैसे याद रख सकते हैं। और जो ट्रिक है वो है डब्ल्यू डब्ल्यू ई। ओके, और इसमें, अ, इसमें ऐसे Examples आएंगे जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू इस, इसके लिए हो जाएगा वॉल्फिया, डबल है लेकिन आपको सिंगल वॉल्फिया याद रखना एग्जाम्पल है। उसके बाद ई से यूकलिप्टस। ओके, ये इसके दो ही एग्जाम्पल हैं Angiosperms के लिए और ट्रिक है W W E. Hope so these tricks would be helpful for you.